प्राजस्तान के धौलपूर में वैर्थाना प्रभारी प्रेम सिंभासकर का अनुठा मामला सामने आया है उन्होंने खुद को धौलपूर के बसेडी विधानसभा से बीजेपी का संभावित उमीदवार बताते हुए एक बैनर जारी कर दिया है जिसमें उन्होंने अपनी पुलिस वर्दी वाली फोटो लगाई है इस बैनर के वाइरल होने के बाद पुलिस प्रशाशन में जम कर हड़कम्प मच गया है वैर्थाना प्रभारी का ये राजनितिक बैनर सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है इस मामले की सूचना के बाद पुलिस के बड़े अधिकारियों ने ततकाल वैर्थाना प्रभारी प्रेम सिंग भासकर को लाइन हाजर कर दिया वैर थाना प्रभारी की राजनिती में जुड़े पाए जाने की सूचना के बाद सही भरतपुर के S.P. मृतुल कच्छवा ने कहा कि वैर थाना प्रभारी प्रेम सिंग भासकर के खिलाब शिकायत आने के बाद उच्छे अधिकारियों ने निर्देश दिये हैं और साथ ही उ भागे कारवाही भी शुरू की जाईगी वैर्थाना प्रभारी प्रेम सिंग भासकर की ओर से एक बैनर जारी किया था जिसमें उन्होंने वर्दी लगी हुई अपनी एक फोटो भी लगाई थी साथी बसेड़ी विदानसभा की बीजेपी से प्रत्याशी हेतु आवेदन पत्र अंकित किया है इसके अलावा उन्होंने अपनी जीवन का परिजय भी इस बैनर में दिया है इस बैनर में प्रेम सिंग ने कहा कि वो अब समात सेवा करना चाते हैं इस बैनर में उन्होंने अपने और परिवार के राजनितिक विवरन की भी जानकारी दी है वैनर थाना प्रभारी की ओर से जारी किये गए राजनितिक बैनर के बाद पुलिस हलके में हड़कंप मच गया है उधर लाइन हाजर होने के बाद प्रेम सिंग भासकर ने स्वैचिक सेवा निर्थी के लिए पुलिस विभाग को पत्र लिख कर भेश दिया है इसमें उन्होंने कहा कि मुझे पुलिस विभाग में सेवा देते हुए 34 साल हो चुके हैं मैं अब बुजर्ग हो गया हूँ इसलिए परिवार और समाज में रहकर समाज की सेवा करना चाता हूँ इसलिए मुझे स्वैचिक सेवा नृत्ती प्रदान करने की कृपा करें पुलिस की वर्दी में फोटो के साथ बैनर जारी करने के बाद वैन थाना प्रभारी प्रेम सिंग भासकर सुर्खियों में आ चुके हैं उन्होंने बसेडी विधान सबा से चुनाव लड़ने की इच्छा चताते हुए बीजे पीसेज टिकेट मांग है प्रेम सिंग भासकर दौलपूर जिले के मानिया थाना छेतर के कुसेडा गाउं के रहने वाले हैं जो हाल में धौलपूर के जीटी रोड के जग जीवन नगर में रहते हैं प्रेम सिंग पुलिस की नौकरी में कई बार विवादों के चलते निलंबित भी हो चुके हैं